नमस्ते बच्चों, कैसे आप लोग? बच्चों, हमने इसके पहले जो पार्ट पढ़ा था वो क्या था? क्या सीखा आपने? और इस पार्ट का वीडियो मैं आपके लिए बना चुकी हूँ और इस पार्ट में क्या था? यातायात से संबंधित नियमों की जानकारी दी गई थी। एक स्कूल में यातायात नियंत्रक अधिकारी आते हैं और सभी बच्चों को यातायात से संबंधित नियमों की जानकारी देते हैं। तो बच्चों, ये पार्ट हो चुका है। अब हम इस पार्ट से संबंधित जो exercise है, अभ्यास कार्य हैं, अब हम उसके बारे में जानेंगे। तो इसमें जो प्रश्न उत्तर आए हैं और ग्रामर आई है, हम वो पढ़ेंगे। लेकिन इसके पहले हम इस पाठ में आए हुए जो कठिन शब्द अर्थ हैं, अर्थात वर्ड मीनिंग है, उसके बारे में जान लेते हैं। तो चलिए अब हम देखते हैं इसके वर्ड मीनिंग इस पार्ट में जो आए हैं। तो बच्चों, सबसे पहले हम अपनी जो पाठ्यपुस्तक, अपनी टेक्स्ट बुक में जो वर्ड मीनिंग आए हम पहले उसे देख लेते हैं। इसके बाद फिर हम पाठ में जो और भी शब्द अर्थ आए हैं, हम उसे भी देखेंगे। तो सबसे पहले क्या है? यातायात। यातायात का अर्थ होता है ट्रांसपोर्टेशन मतलब आने जाने का साधन। सावधानी मतलब कॉशन, होशियारी, समझदारी। निर्देश का अर्थ है इंस्ट्रक्शंस या किसी को कोई चीज समझाना, इंस्ट्रक्शन देना। नियंत्रक का अर्थ होता है कंट्रोलर, मीन्स नियंत्रण करना, कब्जा करने वाला, मीन्स किसी को भी कंट्रोल करना। फिर है उत्साह। उत्साह का अर्थ होता है एंथुजियाज्म। बच्चों में बहुत उत्साह था, उमंग था, हौसला था। फिर चिन्ह। चिन्ह का अर्थ होता है साइन, जो कि हम देखते हैं ना ट्रैफिक सिग्नल पे साइन बने रहते हैं, एरो बने रहते हैं, लेफ्ट राइट इस तरह का, उसे हम चिन्ह कहते हैं या फिर निशान कहते हैं। इसी तरह नियम। नियम का अर्थ होता है कायदा, कानून, मीन्स रूल्स। सुरक्षा मतलब प्रोटेक्शन, सेफ्टी। तो इसका हिंदी अर्थ क्या होगा? बचाव या रखवाली करना, अपनी सुरक्षा करना। तो अब हम इस पार्ट से आए और भी शब्द देख लेते हैं। तो देखिए, जैसे कुछ और शब्द हैं, जैसे सूचना मतलब जानकारी, खबर, इंफॉर्मेशन, यातायात। पर इसका हम यातायात को हम एक और शब्द क्या बोल सकते हैं? परिवहन मतलब आने जाने का साधन, ट्रांसपोर्ट। सुरक्षा नियम मतलब सेफ्टी रूल्स। दिनांक। दिनांक का अर्थ होता है तिथि, मीन्स डेट। नियंत्रक अधिकारी मतलब नियंत्रण अफसर यानी कंट्रोलर ऑफिसर जो होते हैं। शांत का अर्थ है खामोश या साइलेंट। हामी भरना मतलब राजी होना, एग्री होना। जैसे कोई भी चीज हमें किसी से सुनते हैं तो हम हाँ हाँ बोलते हैं कि मतलब गो अहेड, आगे आप बढ़िए, तो उसे बोलते हैं हामी भरना। और इसी तरह अधिकारी का अर्थ होता है अफसर, मीन्स ऑफिसर। इशारा करना मतलब संकेत या सिग्नल, साइन भी बोल सकते हैं।
और इसी तरह बत्ती का अर्थ होता है रोशनी या लाइट। आप इसे लाइट, रोशनी या प्रकाश भी बोल सकते हैं। ऑडिटोरियम मतलब सभा भवन, जहाँ पे सब लोग इकट्ठा होते हैं। असेंबली रूम भी बोल सकते हो आप। यातायात का अर्थ है आने जाने का साधन, ट्रांसपोर्ट, सावधानी अर्थात होशियारी, कॉशन, गाड़ियाँ मतलब व्हीकल्स, और सरल का अर्थ होता है आसान मीन्स इजी। टकराएँ मतलब आपस में टकराना, कोलाइड होना, तो जिससे गाड़ियाँ आपस में ना टकराएँ इसके लिए हम सेफ्टी रूल को फॉलो करते हैं। बत्तियाँ मतलब सिग्नल्स जो होते हैं, ऐसे लाल, हरी, पीली जो सिग्नल में बत्तियाँ लगी होती हैं, सिग्नल लाइट्स, उसे हम बत्तियाँ कहते हैं। निर्देश मतलब समझाना या गाइडेंस, गाइड करना, इंस्ट्रक्शन कर देना। नियंत्रक, नियंत्रक का अर्थ होता है नियंत्रण करना या कब्जा करने वाला, कंट्रोलर। और जवाब का अर्थ होता है उत्तर, मीन्स आंसर। तो जब ये यातायात नियंत्रक अधिकारी प्रश्न कर रहे थे तो सब बच्चे क्या इसका उत्तर दे रहे थे। फिर फुटपाथ मतलब पैदल पथ, यानी कि साइड वॉक जो होता है, फुटवे मतलब मेन रोड जो होती है उसके साइड में जो पैदल फुटवॉक करने के लिए जो रोड बनी होती है, मार्ग बना होता है, उसे हम फुटपाथ कहते हैं। पैदल चलने का रास्ता। दाहिनी मतलब दाएँ, दाएँ मतलब राइट साइड, जो एरो बने होते हैं ना, राइट लेफ्ट, और बायां मतलब होता है लेफ्ट। सुरक्षा मतलब होता है बचाव करना, रखवाली करना, सेफ्टी करना। धारी वाली पट्टियाँ मतलब ब्लैक एंड वाइट स्ट्राइप्स होते हैं, जिसे हम जेब्रा क्रॉसिंग कहते हैं। निर्देश का अर्थ होता है समझाना या इंस्ट्रक्शंस, सुरक्षा, बचाव, प्रिकॉशंस। देखिए यहाँ पे एक ही शब्द के कई मीनिंग दिए गए हैं, इसलिए आप कंफ्यूज नहीं हुए। कोई भी शब्द आए उसका मीनिंग क्लियर होना चाहिए। पैदल यात्री मतलब सड़क पर चलने वाले लोग जो पेडेस्ट्रियंस होते हैं। दाएँ बाएँ मतलब सड़क के दोनों तरफ, राइट एंड लेफ्ट। तो ये थे आपके शब्द अर्थ। और अब हम बाकी की और exercise देखते हैं। तो देखिए यहाँ पे कुछ सेंटेंसेस दिए हुए हैं जिसमें कि हमें सही या गलत बताना है, मतलब ट्रू और फॉल्स। तो पहला क्या है, नोटिस बोर्ड पर सूचना लिखी थी, ये सही है कि गलत? सही है, नोटिस बोर्ड पर सूचना इंफॉर्मेशन लिखा हुआ था तो ये ट्रू है। जो रेड कलर से है वही ऑप्शन सही है। तो अध्यापिका जी ने बच्चों को शांत किया, सही है। बच्चों ने हामी नहीं भरी, गलत है, क्योंकि बच्चे तो हामी भर रहे थे जब यातायात नियंत्रक अधिकारी आए थे तो।
बच्चे ऑडिटोरियम गए, सही। सब बच्चे ऑडिटोरियम गए थे ना, ये सही सेंटेंस है। अधिकारी ने हँसते हुए कहा, ये भी सही है। लाल बत्ती चलने को और पीली बत्ती रुकने को और हरी बत्ती रुकने की तैयारी को कहते हैं। ये सेंटेंस सही है कि गलत? ये गलत है, क्योंकि हमें पता है कि लाल बत्ती रुकने के लिए होती है और पीली बत्ती रुकने की तैयारी करने के लिए होती है। और चलने के लिए हम कौन सी बत्ती देखते हैं? ग्रीन कलर की हरी बत्ती। तो इसलिए ये सेंटेंस गलत है। फिर सेवेंथ है, हमें ट्रैफ़िक लाइट का पालन करना चाहिए। सही। बच्चों से मिल रहे जवाब सुनकर अधिकारी बहुत खुश हुए थे। सही। हमें सड़क पर सावधानी के साथ चलना चाहिए। सही। फुटपाथ ना तो ना हो, अगर फुटपाथ ना हो तो सड़क के बाएँ ओर चलना चाहिए। गलत। हमने क्या पढ़ा था बुक में कि अगर फुटपाथ ना हो तो हमें सड़क के दाएँ तरफ़ चलना चाहिए जिससे कि एक्सीडेंट ना हो। अध्यापिक, फिर इलेवन देखिए, अध्यापिका ने सबको शांत करवाया। और इसके बाद है काली धारी वाली पट्टियों को जेब्रा क्रॉसिंग कहते हैं। गलत, क्योंकि काली और सफ़ेद धारी वाली पट्टियों को जेब्रा क्रॉसिंग करते हैं। सिर्फ़ काली धारी पट्टियाँ नहीं, काली और सफ़ेद दोनों होना चाहिए। फिर थर्टीन देखिए, हमें सड़क पर दौड़ नहीं लगानी चाहिए, हमें रन नहीं करना चाहिए सड़क पे। ये सही है कि गलत? सही है। फिर फोर्टीन, हमें जेब्रा क्रॉसिंग से सड़क पार नहीं करनी चाहिए। गलत। हमें जेब्रा क्रॉसिंग से ही सड़क पार करनी चाहिए। जो पैदल चलने वाले यात्री होते हैं उन्हें जेब्रा क्रॉसिंग से सड़क पार करनी चाहिए। फिर जेब्रा क्रॉसिंग से सड़क पार नहीं करनी चाहिए, गलत है ये। और फिर है सड़क पर दौड़ लगानी चाहिए, गलत। तो ये थे सही और गलत। और अब देखिए अनेक शब्दों के लिए एक शब्द हमें लिखना है, तो ये जो ऊपर लिखे हैं उसमें से सेलेक्ट करके हमें लिखना है। जैसे कि जो पढ़ाती है उन्हें हम क्या बोलते हैं? अध्यापिका। नियंत्रण करने वाले को क्या बोलते हैं? नियंत्रक। स्नान के लिए कमरा स्नान गृह, जल में रहने वाला जलचर। फिर देखिए यहाँ पे है सही शब्द के अर्थ पर गोला लगाइए, यानी कि दो मीन वर्ड, एक वर्ड के दो मीनिंग दिए हैं। आप देखिए कौन सा सही है, उसका सही अर्थ वाला शब्द है। निर्देश मतलब डायरेक्शन होता है, गाइडेंस होता है, उसका मतलब क्या होता है? समझाना। सुरक्षा का अर्थ क्या है? बचाव। और जवाब मतलब उत्तर।
फिर देखिए फिल इन द ब्लैंक्स है, रिक्त स्थान भरिए दिया हुआ है ना मतलब फिल इन द ब्लैंक्स तो पहला क्या है, बच्चों ने क्या किया? हामी भरी। अध्यापिका जी सब बच्चों को कहाँ ले गई? ऑडिटोरियम ले गई। ऑडिटोरियम में अधिकारी आ गए। सभी बच्चे अपनी जगह पर खड़े हो गए। फिर देखिए, रिक्त स्थान भरिए, ये जो कुछ वर्ड्स गिवन है यहाँ पे हेल्पिंग बॉक्स में तो इस हेल्प बॉक्स से ना वर्ड लेकर के हमें यहाँ पे फिल इन द ब्लैंक्स करना है। तो पहला क्या, हाथ या सिर कार से बाहर नहीं निकालना चाहिए। ये वाला ऑप्शन। फिर साइकिल नंगे पैर नहीं चलाना चाहिए। नंगे पैर का मतलब होता है बिना फुटवेयर पहने हमें साइकिल नहीं चलाना चाहिए। फिर वाहन चलाते समय हेलमेट पहनना ज़रूरी है। बाहर का विलोम शब्द क्या होता है? अंदर। बाहर मतलब आउटसाइड और उसका ऑपोजिट क्या होगा? अंदर, इनसाइड। फिर सफ़ेद और काली धारी वाली पट्टियों को हम क्या कहते हैं? जेब्रा क्रॉसिंग। फिर कुछ विलोम शब्द हैं, देखिए मतलब ऑपोजिट्स। तो विलोम शब्द में पहले है दाएँ। दाएँ मतलब राइट, उसका ऑपोजिट क्या होगा? बाएँ, लेफ़्ट। दाएँ का विलोम बाएँ। आना, जाना। शांत, अशांत। शुभ, अशुभ। सावधानी, असावधानी। ऊपर, नीचे। रुकना, चलना। प्रश्न, उत्तर। सरल, कठिन। अब देखिए, हम देखते हैं किसने किससे कहा हु सेड टू होम तो पहला सेंटेंस क्या है? हाँ बेटा, मैं वही हूँ। अच्छा आपको पता है मैं ऐसा क्यों करता हूँ? ये किसने किससे कहा? यातायात नियंत्रक अधिकारी ने छात्र छात्राओं से कहा। फिर दूसरा देखिए, जिससे हमारी गाड़ियाँ आपस में ना टकराएँ। किसने किससे कहा? वैशाली ने यातायात नियंत्रण अधिकारी से कहा। फिर थर्ड, कल सब उनकी बात ध्यान से सुनना। किसने कहा? अध्यापिका जी ने छात्र छात्राओं से कहा। तो अब और भी प्रश्न उत्तर देखते हैं अब हम। आ, पहला प्रश्न है, अध्यापिका जी सब बच्चों को कहाँ ले गई? तो उत्तर है ऑडिटोरियम। फिर बत्ती शब्द का क्या मतलब है? What is the meaning of बत्ती, जो लाइट है, सिग्नल लाइट। तो उत्तर है, बत्ती का मतलब है तीन रंगों वाली सिग्नल लाइट, लाल, पीली और हरी। रेड, येलो और ग्रीन कलर की जो लाइट्स होती हैं। फिर प्रश्न दूसरा देखिए नेक्स्ट, सड़क पर लगी तीन बत्तियाँ हमें क्या बताती हैं? तो उत्तर है, लाल बत्ती रुकने को, पीली बत्ती रुकने की तैयारी को और हरी बत्ती चलने को कहती है।
फिर दूसरा प्रश्न, विद्यालय में यातायात की जानकारी देने कौन आया था? तो उत्तर है, विद्यालय में यातायात की जानकारी देने यातायात नियंत्रण अधिकारी आए थे। फिर ट्रैफ़िक लाइट का चित्र बनाकर उन बत्तियों के रंगों के नाम क्रम से लिखना है मतलब लाल, पीला और हरा, तीन सिग्नल होते हैं ना उस तरह से। फिर दूसरा प्रश्न है, विद्यालय में यातायात की जानकारी देने कौन आया था? तो उत्तर है, विद्यालय में यातायात की जानकारी देने यातायात नियंत्रण अधिकारी आए थे। फिर दूसरा प्रश्न क्या है, सड़क पर हमें चलते समय किन किन बातों का ध्यान रखना चाहिए? तो उत्तर है, हमें सड़क पर सावधानी के साथ चलना चाहिए और सड़क पर चलते समय फुटपाथ का उपयोग करना चाहिए। यदि फुटपाथ ना हो तो सड़क के दाहिनी ओर चलना चाहिए ताकि सामने से आने वाले वाहनों से बचा जा सके और जेब्रा क्रॉसिंग से सड़क पार करनी चाहिए। फिर नेक्स्ट तो हमें बताना है कि यदि ट्रैफ़िक सिग्नल ना होते तो क्या होता, हमें अपने शब्दों में इसका उत्तर देना है। तो यदि ट्रैफ़िक सिग्नल ना होते तो क्या होता, लोग सड़क के नियमों का पालन ना करते और उससे बहुत सी दुर्घटनाएँ मीन्स एक्सीडेंट होते। फिर जेब्रा क्रॉसिंग किसे, किस लिए बनाई जाती है? तो उत्तर है, जेब्रा क्रॉसिंग पैदल चलने वाले लोगों के लिए बनाई जाती है ताकि वे आराम से सड़क पार कर सकें। फिर नेक्स्ट, अधिकारी ने बच्चों को जेब्रा क्रॉसिंग के बारे में क्या बताया? तो अधिकारी ने बताया कि उत्तर है, सड़क पर बनी सफ़ेद और काली धारी वाली पट्टियाँ, मतलब वाइट एंड ब्लैक स्ट्राइप वाली जो पट्टियाँ होती हैं उसे हम जेब्रा क्रॉसिंग कहते हैं। तो ये थे प्रश्न उत्तर। अब और देखते हैं आगे क्या है।
तो देखिए एक और प्रश्न है, ये पहला प्रश्न तो हम कर चुके हैं। दूसरा, कार में सीट बेल्ट लगाना क्यों जरूरी होता है? तो कार के अचानक रुकने पर लगने वाले झटके से बचने के लिए कार में सीट बेल्ट लगाना जरूरी होता है।
तो हम देखते हैं और क्या है इसमें, जैसे उचित उत्तर छांट कर लिखिए। ये देखते हैं, मतलब इसमें हमें ये जो ऑप्शंस दिए हैं इसमें करेक्ट ऑप्शन चूज करना है। अगले दिन अध्यापिका जी सबको कहाँ लेकर गई? डैश है, बाजार, सड़क, बाग या ऑडिटोरियम। तो करेक्ट आंसर क्या है? ऑडिटोरियम। फिर नेक्स्ट है, डैश हमें रुकने और जाने का इशारा करती है। क्या इशारा करती है हमें, कौन करता है? अफसर, अध्यापक, कर्मचारी या फिर ट्रैफिक पुलिस। तो करेक्ट आंसर क्या है? Traffic police.
फिर विद्यालय में सुरक्षा नियमों की जानकारी देने कौन किस दिन आए थे अधिकारी? तो उसका करेक्ट आंसर है fourteen seven twenty twenty two को। फिर इसी तरह इसके बाकी को किसने किससे कहा, ये सब तो हमने देख लिया है। अब हम यहाँ पे ये भी देख चुके हैं कि जो पढ़ाते हैं उसे हम क्या कहते हैं, अध्यापिका। और नियंत्रण करने वाले को हम बोलते हैं नियंत्रक। स्नान के लिए कमरा मतलब स्नान गृह, बाथरूम। जल में रहने वाला मतलब जलचर, जो वाटर में एक्वेटिक एनिमल्स होते हैं। फिर देखिए यहाँ पे दिया है शुद्ध करके लिखिए, मतलब करेक्ट करके इसको लिखना है। पट्टियाँ, तो पट्टियाँ कैसे लिखेंगे हम? इस तरह से ये जो मात्राएं हैं उसको करेक्ट करना है। नियंत्रक, इसको करेक्ट फॉर्म में लिखेंगे नियंत्रक, छोटी नी की मात्रा आएगी। और इसी तरह ड्यूटी, ड्यूटी में क्या होगा, हाफ डा आएगा, तो हाफ लेटर के लिए हम यहाँ नीचे हलंत लगा देंगे। तो हलंत लगाने का अर्थ होता है वो लेटर हाफ है, तो यहाँ पे हमने एक हलंत लगा दिया। फिर बोर्ड, हमें यहाँ पे बोर्ड लिखना है, यहाँ पे रॉन्ग है, औ मात्रा हमें ओ मात्रा करनी है। फिर इसी तरह नए शब्द बनाना है, दो शब्दों को जोड़कर यहाँ पे नए शब्द बनाए हैं। पाठशाला, पाठशाला मतलब स्कूल, तो इसको कंबाइन करके लिखेंगे तो हम पाठशाला। फुट प्लस पाथ मतलब फुटपाथ। इंद्र प्लस धनुष मतलब इंद्रधनुष। इसी तरह रेल प्लस गाड़ी, रेलगाड़ी। रसोई धन घर, रसोई प्लस घर, और इसे हम कहेंगे रसोई घर। वायु प्लस मंडल मतलब वायुमंडल। फिर यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन में देखिए, रंगीन शब्दों के लिए लिंग बदलकर वाक्य पूरे कीजिए। मतलब ये जो कलर्ड वाले वर्ड्स गिवन है उसका हमें जेंडर चेंज करना है, लिंग बदलना मतलब जेंडर चेंज करना है। तो क्या है, मेरे पिताजी शिक्षक हैं और माताजी, तो शिक्षक का ऑपोजिट जेंडर क्या होगा, शिक्षिका, शिक्षिका हैं। फिर इसके बाद नेक्स्ट क्या है, मेरे दादाजी के पास एक गाय और एक गाय का ऑपोजिट बैल है। फिर बहन अपने भाई को राखी बांधती है, यहाँ पे बहन का ऑपोजिट जेंडर भाई। फिर मोर और मोरनी बैठे हैं, मोर और मोरनी ऑपोजिट जेंडर हैं। फिर नेक्स्ट देखते हैं और क्या है इसमें, आ, सही उत्तर पर निशान लगाइए, मतलब करेक्ट ऑप्शन चूज करना है। इनमें से कौन सा शब्द क्रिया है? क्रिया मतलब वर्ब, तो कक्षा, विरल, बोलना, गाड़ियां, तो ये रेस्ट ऑफ द थ्री जो हैं ये सारे नाउन हैं, बोलना इज अ वर्ब है, मतलब क्रिया है। फिर सर्वनाम कौन सा है? सर्वनाम मतलब प्रोनाउंस, तो यहाँ पे प्रोनाउन क्या है, उनकी।
उपयोग का समानार्थक शब्द कौन सा है? उपयोग का समानार्थक मतलब सेम मीनिंग वाला वर्ड, समान अर्थ वाला मतलब सिनोनिम्स तो उसका आंसर होगा इस्तेमाल। उपयोग को हम बोलते हैं यूज़ उपयोग का मतलब यूज़ करना, यानी इस्तेमाल करना। रुकना शब्द का विलोम विलोम मतलब ऑपोजिट तो रुकना मतलब स्टॉप तो इसका ऑपोजिट क्या होगा? चलना तो इसका गो ये वाला ऑप्शन करेक्ट है। तो बच्चों चलो हम यातायात के संकेत जो सिग्नल्स होते हैं साइन उसे देख लेते हैं, समझते हैं। तो पहले पिक्चर में आप देख रहे हैं ना, ये रेड लाइट है, इसका मतलब ये साइन है रुकने का। फिर यहाँ पे येलो लाइट है दैट मीन्स रुकने की तैयारी करने का। वेट और फिर ये चलिए मतलब कि ग्रीन लाइट ग्रीन सिग्नल है, इसका मतलब है गो का साइन है ये चलने का। और बच्चों पता है ये क्रॉस लगा होता है जिसमें मतलब वो काम हमें नहीं करना है। तो ये लेफ़्ट टर्न एरो है दैट मीन्स क्रॉस पे है तो बाएँ मुड़ना मना है। दैट मीन्स ये क्रॉस है, यानी लेफ़्ट टर्न है ये एरो बट क्रॉस किया है मतलब वो काम हमें नहीं करना है। तो बाएँ मतलब लेफ़्ट। इसी तरह ये राइट सिग्नल है बट क्रॉस किया है दैट मीन्स दाएँ, राइट साइड को बोलते हैं दाएँ दाएँ मुड़ना मना है। फिर इसमें कोई क्रॉस नहीं है, इसका मतलब ये लेफ़्ट टर्न है यानी बाएँ मुड़ना, और ये राइट टर्न है दैट मीन्स दाएँ मुड़ना। फिर इसी तरह देखिए ये पिक्चर बोलती है, क्या है ये? ये ब्लैक एंड व्हाइट स्ट्राइप्स बने हुए हैं पेडिस्ट्रियन क्रॉसिंग के लिए, तो इसे हम कहेंगे जेब्रा क्रॉसिंग। फिर ये एरो क्या दिखाता है? सीधे जाना मना। अगर straight arrow that means upward सीधे जाने का डायरेक्शन है, बट इसमें क्रॉस है दैट मीन्स मना है। फिर पी फॉर पार्किंग, यहाँ पर पार्किंग मना है, पार्किंग नहीं है, नो पार्किंग एरिया है। और यहाँ पर पार्किंग करें, अगर इसमें कोई क्रॉस नहीं है, सिर्फ इस तरह से पी लिखा हुआ है दैट मीन्स यहाँ पर पार्किंग कर सकते हैं। तो ये थे इस पार्ट में आए हुए सारे सिग्नल्स। तो बच्चों उम्मीद करते हैं कि आप सबको ये पार्ट अच्छे से समझ आ गया होगा और इसके जो सिग्नल्स हैं वो भी समझ गए होंगे। इसकी जानकारी से आप जीवन में हमेशा यातायात से संबंधित जो भी समस्याएं हैं उससे आप बच सकते हैं और सारे ट्रैफिक रूल्स और ट्रैफिक सिग्नल सबको फॉलो करते हुए अपनी लाइफ आप सेफ्टी से सुरक्षित आप जीवन यापन कर सकते हैं। तो चलिए अब हम फिर मिलेंगे आपको एक नए लेसन नए पार्ट के साथ। अपना ख्याल रखिए, टेक केयर, बाय बाय।